अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको एक ऐसी रेमेडी बताऊंगी जो आपके बहुत काम आने वाली है। आपकी बॉडी पे और आपके फेस पे जितने भी एक्स्ट्रा बाल होंगे आप उनको बआसानी remove कर सकेंगे। तो इसके लिए मैं आपको एक पैक बनाना बताऊंगी जो आपके घर के सामानों से ही बन के तैयार हो जाएगा और बहुत आसान है और आप इसको ज़रूर फॉलो कीजिए। आपकी बॉडी पे जितने भी एक्स्ट्रा बाल होंगे आप उनको बहुत आसानी से remove कर सकेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो एक पैन में मैंने यहाँ पर आधा कप दूध लिया है। मैं इसको थोड़ा सा बॉईल कर लूँगी और उसके बाद मैं इसमें आधा चम्मच चीनी ऐड कर दूँगी। और चीनी मैंने इसलिए ऐड की है क्योंकि चीनी से चिपक करके हेयर जल्दी बाहर आ जाते हैं। और आधा चम्मच इसमें हल्दी ऐड की है। हल्दी हमारे चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। ये हमारी स्किन को बहुत अच्छा सा बना देती है क्योंकि एंटीबैक्टीरियल होती है। और इसके बाद मैंने इसमें आधा चम्मच कॉफ़ी ऐड की है और मैं कॉफ़ी को तब तक इसमें मिक्स करूँगी जब तक ये अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाती। तो अच्छी तरह से मैं इसको मेल्ट कर लूँगी और उसके बाद मैं इसमें एक चीज़ और ऐड करूँगी। तो कॉफ़ी का भी हमारे चेहरे पे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। आप कॉफ़ी का यूज़ चेहरे पे ज़रूर किया कीजिए। अब मैंने यहाँ पर बादाम का तेल ऐड किया है और बस एक टीस्पून ही बादाम का तेल ऐड करना है। अगर आपके पास बादाम का तेल नहीं है तो आप नारियल का तेल ऐड कर दें। और दो छोटी चम्मच मैंने इसमें आटा ऐड किया है। तो आप ये जो गेहूं वाला आटा होता है तो आप इसी को ऐड कर दें। मैंने इसमें बेसन इसलिए ऐड नहीं किया क्योंकि बेसन से फिसल करके जल्दी से पैक उतर जाता है और इससे फिर हेयर remove नहीं होते। आटा स्किन पे अच्छी तरह से चिपक जाता है और इसके चिपकने से हेयर जल्दी से remove हो जाते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने आटा डाल करके इसका एक गाढ़ा सा पेस्ट बना लिया और आप इसी तरह से एक गाढ़ा सा पेस्ट बना ले, इसमें कोई भी लम्स ना रहे। और अगर आपका पेस्ट थोड़ा गाढ़ा हो जाए तो आप इसमें थोड़ा दूध ऐड कर लें और अगर आपका पेस्ट ढीला है तो आप इसमें थोड़ा सा आटा और ऐड कर लें। तो इस तरह से आप मिक्स करते हुए इसको अच्छे से पका लें। अब देखिए मैंने गैस बंद कर दी है और मैंने देखिए यहाँ पर एक पेस्ट बना के तैयार कर लिया, क्योंकि आटा बहुत ज़्यादा फूल जाता है तो इसलिए पेस्ट गाढ़ा हो जाता है। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड कर लूँगी और थोड़ा सा इसको लूज़ कर लूँगी। बहुत ज़्यादा इसको लूज़ नहीं करना, बस थोड़ा सा ही इसको लूज़ करना है ताकि ये अच्छी तरह से स्किन पे लग जाए। आप जहाँ चाहे वहाँ इसको अप्लाई करके और अपने हेयर को remove कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा दूध इसमें ऐड कर लिया और मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी और इसका एक पेस्ट बना लूँगी।
और इसको अप्लाई करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जिस वक्त आप इसको लगाना है उसी वक्त इसको बनाएं, क्योंकि ये हल्का सा गर्म ही लगता है। जब ये हल्का सा गर्म लगेगा तभी चिपक करके बॉडी के जितने भी बाल होंगे तो उसको उतार देगा। तो मैं इसको आपको हाथ पे अप्लाई करके दिखाऊंगी और आप इसको अपने चेहरे पर भी अप्लाई करें। ये पैक हल्के हाथ से आपको अप्लाई करना है और आप बालों की साइड को देखकर इस पैक को अप्लाई करें। अगर बाल का रुख ऊपर की साइड है तो आप इसको नीचे की साइड से ऊपर को ही ले जाएं। तो इसको जिस पोजीशन में बाल होते हैं उसकी उल्टी साइड से इसको लगाया जाता है, जिससे बाल जो है ना remove होने में आसानी रहती है और जल्दी remove हो जाते हैं। आटा बालों पे चिपक जाता है और जब हम इसको remove करते हैं तो, तो बहुत आसानी से बाल remove हो जाते हैं। तो इससे इसमें हमें बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती और बहुत जल्दी इसका रिज़ल्ट देखने के लिए मिलता है। ये पैक बच्चों के लिए भी है। अगर आप इसको बच्चों की बॉडी पे अप्लाई करेंगे तो आपको बहुत जल्दी इसका रिज़ल्ट मिलेगा, क्योंकि बच्चों की बॉडी पे जो रुआ होता है उसको ये बहुत जल्दी हटा देता है। तो इस तरह से आप आटा, इस पे सूखा आटा लगाकर ही इसको remove कीजिए। आप इसको आधा घंटा तक लगा के रखिए और उसके बाद इस तरह सूखा आटा आप हल्का हल्का लगा करके इसको remove कर दीजिए। जब आप आटा लगा कर के इसको remove करेंगे तो ये बहुत जल्दी remove हो जाएगा और आपकी बॉडी पे जो बाल होंगे वो भी धीरे धीरे हटना शुरू हो जाएंगे। बिल्कुल भी आपको इसमें दिक्कत परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा और आपके हाथ बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे। इसी तरह से आप इसको चेहरे पे अप्लाई कीजिए और इस तरह ही चेहरे पे हल्का हल्का आटा लगा करके आप इसको remove करेंगे। तो इस तरह हफ्ते में आप इसको जब दो तीन बार ज़रूर अप्लाई करेंगे तो आपका बहुत जल्दी से चेहरा साफ़ हो जाएगा और आपको बहुत जल्दी इसका रिज़ल्ट मिल जाएगा। ये आपके चेहरे के रंग को भी बहुत जल्दी से साफ़ कर देगा, बिल्कुल गोरा कर देता है। जितना भी मैल कुचैल होता है ये सबको हटा देता है। देखिए मैंने इसको remove कर लिया और बिल्कुल मेरा आप खुद देख सकते हैं कितना साफ़ हो गया। और अब जब मैं इसको आपको धो कर के दिखाऊंगी तो आप देखिएगा कितना अच्छा ग्लो आएगा। तो देखिए अभी मैं आपको धो कर के दिखाती हूँ। तो देखिए कितना अच्छा क्लीन हो गया है हैंड और साफ़ हो गया है। तो इस तरह से आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में बताइए आपको ये रेमेडी कैसी लगी। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दें। तो चलिए चलती हूँ, इंशाल्लाह फिर लौट के आऊँगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।